राजा भाईया की एक चालने बरतेंता पार्टी की मुश्किलें तीन लोगसभा सीटों पर बढ़ा दी हैं। हम बात कर रहे हैं कौशामबी सीट, प्रताबगड सीट और प्रयागराज सीट की। नमस्कार मेरा नाम विवेक राया और आप देख रहे हैं ABP Life। राजा भाईया को लेकर के ये बात कही जाती है कि राजा भाईया और उनका जो दल है उसका प्रभाव प्रताबगड कौशामबी ये वो सीटे हैं जहां पे उनका प्रभाव खासा माना जाता है। और इसी कारड राजा भहिया दो विधानसबा ऐसी सीटे हैं जहां से लंबे समय से वो और उनकी पार्टी के लोग विधायक चुने जाते रहे हैं कौशामभी वो सीट जहां राजा भहिया और उनके जो दूसरी पार्टी के विधायक हैं कौशामभी लोगसबा सीट के अंदर ही दो विधानसबा वो सीटे आती हैं जिसमें कुंडा विधानसबा और बाबागंज विधानसबा ये वो दो विधानसबा सीटें जहां राजा भहिया का अपना एक ये कहा जाता है कि वो काफी दादा हस्तक शेप रखते हैं वहाँ और इसके साथ साथ कौशामबी सीट पर जो सांसा चुना जाता है वहाँ राजा भहिया के एक इशारे की अपनी एहमियत होती है बरते इंता पार्टी इसी कारण चाहती थी कि राजा भहिया का समर्थन उसको कौशामबी सीट प्रताब गड़ सीट पर मिल जाए इसको लेकर के बरते इंता पार्टी ने काफी कुश्चें की पिछले दिनों ग्रे मंत्रे अमिश्या से भी राजा भहिया की मुलाकात हुई और उस दौरान ये बात कही गई अमिश्या ने इस बात का आश्वाशन दिया कि राजा भहिया की जो दिक्कते हैं उसका समाधान होगा और राजा भहिया जो चीज चाहते हैं या जिस तरीके से अपना हस्तक्षेप चाहते हैं उस हस्तक्षेप के साथ उन वो अगर अगर प्रत्याशी को समर्थन देंगे तो चीज़ें सारी बहतर हो जाएंगी पर कल जिस तरीके से सबसे पहले समाजवादी पार्टी के एक प्रत्याशी जो समाजवादी पार्टी ने कौश हमे से जो प्रत्याशी हैं वो जाते हैं राजवादी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उस दोरान वो न्यूट्रल होने की बात कहते हैं यानि कि जनता से इस बात की अपील करते हैं कि वो जिसको चाहे वोट करें अपने हिसाब से वोट करें उन्होंने ना भरतेंता पार्टी का पक्ष रखा ना इसमाजवादी पार्टी का पक्ष रखा आपको बता दें ये कहान पिछले कुछ दुनों से चल रही है राजा भाया अपने एक सहयोगी शैलेंद्र कुमार को कौशामबी की सीट से प्रत्याशी बनवाना चाहते थे वो क्योंकि जो शैलेंद्र कुमार है वो 2019 में भी कौशामबी की सीट से राजा भया की जो पार्टी है उस पर चुनाव लड़ चुके हैं पर तब भरतेंता पार्टी से उनकी बात नहीं बन पाई थी इसके बाद एक धड़ा ऐसा भी था जो उन्ट समाजवादी पार्टी से राजा भया की बात कराने की कोशिश की समाजवादी पार्टी की जो उस दोरान प्रदेश अध्यक्षन एरशुत्तम पतेल वो राजा वियाख से मिलने भी गए पर सपा के खेवें से भी बहुत बात नहीं बन पाई और ये दोर वो था जब प्रदेश में राजसभा के चुना हो रहे तो राजसभा को लेकर के वोटिंग हो रही थी यह माना जा रहा था कि राजा भयान एक शरत रखी थी कि जो उनके आदमी क को सपोर्ट करेगा या जो उनके प्रत्याशी को जो उनके आदमी को प्रत्याशी बनाएगा वो उसे ही समर्थन देंगे पर तब भरतेंता पार्टी की तरफ से एक आशवाशन लोग कहते हैं कि मिला था कि आपकी बातें सोनी जाएंगी पर जब टिकटों का एलान हुआ त हैं उनको बहुत पसंद नहीं करते हैं इस कारण वो उनका टिकट बदलवाना चाहते थे पर जब बरतेंता पार्टी ने अपने सिटिंग सांसत को एक बार फिर से टिकट दे दिया तो स्थितिया काफी जादा बिगड़ी पर इस दौरान मैनेजमेंट की कोशिश हुई रा काई चीजन ठीक हो जाएं पर इस्थितिया बहुत बहतर नहीं हुई और कल कर राजा भाया कि अपने पर कल के बाद ये लग रहा है कि शायद विजुपी को समर्थन नहीं मिल पाएगा और अंदरूनी इस बाद की भी खबर आ रही है कि राज़ा भीया समार्थी पार्टी को समर्थन कर रहे हैं आप कैसे देखते हैं और इसके पीछे क्या पॉलिटिकल इस्तिया आप समझपा रहे हैं देखे राज़ा भीया बहुत लंबे समय से कुंडा प्रताबगड या कोसांबे की राजनीती में अपना असर रखते हैं और उनके पार्टी भी है जिसका जनसत्ता दल के नाम से अब फिलाल जो इस्तिया है कि चुकि उनके अपने कैनिडेट सीधे नहीं लड़ रहे हैं तो वने किसी ने किसी को समर्थन देना है और वो अपने पसंदीदा व्यक्ति को ही समर्थन देना चाहेंगे तो जो अभी लग रहा था लगातार कि जो है भारतियन्ता पार्टी के फिवर में लाने के लिए भारतियन्ता पार्टी अपने प्रयास कर रही थी जैसे कि संजी बालियान को राजा भीया के हां जाने की घटना हुई या वो गए तो उसमें लेदेकर के यही था कि जो उनके इस्थानी सांसद है सोनकर तो विनोस सोनकर को वो समर्थन देती है और विनोस सोनकर की जो है लड़ाई वहाँ पर कलियर हो जाए कि वो वहां से जीत सके है लेकिन राजा भाया चुकि उनकी अपने पसंद अपने अमिद्वारों के लिए होती है अपने तरीके से होती है तो वो जो गणित जो परदी की पीछे वाली थी लगता है कि कहीं ने कहीं भारतियनता पार्टी उसको सिट नहीं कर सकी या उसका बैलनस नहीं बना सकी तो यह राजा भाया का जुकाओ जो की भीतर से है या जो कहा जा रहा है वो यह है कि समाजवादी पार्टी के उमिद्वार को समर्थन देंगे और हो सकता है कि समाजवादी पार्टी या कौसांबी में अपोजिशन के लिए इनका समर्थन विपक्ष चमुद्वारों को निकालने में या उनके और जुकाओ बढ़ाने के लिए भरपूर होगा और राजा भहिया का अब ये देखना होगा कि बैलन्स जो है फिर दुबारा कोई अक्टिविटी बदलती है या वो पूरी तरह से विपक्ष के साथ ही रहते हैं लोकियों की लगातार उन्होंने अपनी चीजों को बदला है वो जब राजा भहिया का आगला किदम बताएगा अगर कुछ बदलता है तो वर्ष पत्रकार विजदूबे को आप लोगों ने सुना वो किस तरीके का पूरा जुआ का गड़ित है वो बताने की कोशिश कर रहे थे आपको बता दें कि अंदर खाने इस बात की भी चर्चा है कि राजा भहिया ने अंदर खाने समाजवादी पार्टी को समर्थन देने की बात कही है और राजा भहिया की ये जो नाराजगी है ये कहीं न कहीं प्रताब गड़ और कौशामभी सीट पर वर्ष पार्टी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकती है इसके हुआ एबी पी गंगा खबर आपकी जवाद की